Hello students, welcome back to class English Simplified and thank you so much for joining us. आज हम Nelson Mandela long walk to freedom जो चैप्टर है हमारा, इसकी समरी करेंगे, जो कि चैप्टर नंबर सेकंड है class tenth first flight book से, और जिसके जो राइटर हैं वो खुद Nelson Mandela है। तो इनका जो पूरा नाम है नेल्सन रोलिहलाहला मंडेला है। तो स्टार्ट करते हैं हम स्टूडेंट्स अपनी इस छोटी सी समरी को। ये जो चैप्टर है ये एक अंश है, एग्जर्प्ट है ये उनकी ऑटोबायोग्राफी का, जो कि उन्होंने खुद लिखी है। और इनका जो जन्म हुआ था वो 18 जुलाई 1918 को हुआ था। और ये जो है एक पहले ब्लैक राष्ट्रपति रहे साउथ अफ्रीका के। ये जो इनकी ऑटोबायोग्राफी है और ये जो इसका अंश जो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे, ये इंट्रोड्यूस करता है किसको, उनकी एजुकेशन को, उनके स्ट्रगल को जो उन्होंने अपनी कंट्री के लिए किया। और उन्होंने थर्टी ईयर्स, तीस साल जेल में निकाले, क्योंकि वो एक देशभक्त थे, क्रांतिकारी थे और इसी वजह से उनको जेल में डाल दिया गया था। और उसके साथ साथ उनके पेनफुल टॉर्चर को, कि जो अत्याचार उन्होंने सहा अपनी यंग एज में। तो ये जो ऑटोबायोग्राफी है ये हमें उनकी इन्हीं चीज़ों से अवगत कराती है। ये जो चैप्टर है ये इस चीज़ को भी रिकाउंट करता है स्टूडेंट्स कि उनकी जो फाइट रही अपनी आज़ादी के लिए, अपने खुद के काले लोगों के लिए, और जिससे कि वो टॉर्चर होते थे वाइट लोगों के द्वारा। यानी कि साउथ अफ्रीका में क्या होता था कि जो गोरे लोग होते थे वो इन काले लोगों पर बहुत ज़्यादा अत्याचार किया करते थे और बहुत ज़्यादा रंग भेद की वहाँ पर नीतियाँ थी। तो ये चैप्टर उनके कंट्रीब्यूशन को भी मेंशन करता है कि उन्होंने दूसरे फ्रीडम फाइटर के साथ किस तरीके से लड़ाइयाँ लड़ी अपने देश साउथ अफ्रीका में। 10 मई 1994 को Nelson Mandela ने साउथ अफ्रीका के पहले काले राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। और उससे पहले स्टूडेंट थ्री सेंचुरी से क्या था कि यहाँ पर गोरे लोग ही अपना राज चला रहे थे, कभी भी किसी काले व्यक्ति को गवर्नमेंट में जगह नहीं मिली थी। और ये पहले एक ऐसे राष्ट्रपति थे जो काले रंग के थे और वहाँ पर जिन्होंने इसकी शपथ ली। और ये क्या था कि ये एक नया जन्म था डेमोक्रेटिक कंट्री का, लोकतांत्रिक देश का ये एक जन्म होने जा रहा था। तो अभी तक क्या था कि जो गोरे लोग थे काले लोगों को रंग भेद के आधार पर इनके साथ बहुत ज़्यादा अत्याचार किया करते थे। बहुत सारे जो प्रसिद्ध व्यक्ति थे देश के और जो राजनेता थे अलग-अलग कंट्री से, तो वो यहाँ पर इस सेरेमनी को, इस इनॉग्रेशन सेरेमनी को अटेंड करने के लिए आए। और ये ऐसा पहली बार हुआ था कि साउथ अफ्रीका की धरती पर कोई इस तरीके से सेरेमनी हुई जिसमें पूरी दुनिया से नेता और पूरी दुनिया से बड़े-बड़े लोग इकट्ठे हुए। और ये जो सेरेमनी थी ये कहाँ पर हुई स्टूडेंट्स की यूनियन बिल्डिंग का जो एक थिएटर था जो कि प्रिटोरिया में था, तो वहाँ पर ये इनॉग्रेशन होना था।
अब जो राष्ट्रपति जो मंडेला है उन्होंने अपने सारे गेस्ट को एड्रेस किया और इसके साथ साथ उन्होंने उनको बहुत ज़्यादा धन्यवाद दिया कि आप लोग यहाँ पर आए और इसके साथ उन्होंने ये भी प्रॉमिस किया कि वो एक ऐसी सोसाइटी का निर्माण करेंगे, क्रिएट करेंगे, जिसमें कि सारी मानवता को और हमारे खुद के देश को बहुत ज़्यादा गर्व महसूस होगा। और उसके साथ साथ जितने भी जो अंतर्राष्ट्रीय लीडर्स वहाँ पर आए हुए थे उनका उन्होंने स्वागत किया और उनको धन्यवाद दिया कि वो इस सेरेमनी में आए और इसमें शामिल हुए। ये जो समारोह था ये न्याय का, शांति का, मानवीय गरिमा की सामान्य जीत का प्रतिनिधित्व कर रहा था। राजनीतिक स्वतंत्रता मिलने के बाद उनकी सरकार ने लोगों को गरीबी से, अभाव से, पीड़ा से, लिंग और अन्य भेदभाव के बंधन से मुक्त करने का संकल्प लिया, क्योंकि अभी तक साउथ अफ्रीका में यही सब होता आ रहा था। गोरे लोग इन काले लोगों के साथ बहुत ज़्यादा भेदभाव करते थे, गरीबी के आधार पर इनको करते थे, रंग के आधार पर इनसे भेदभाव होता था और इनके साथ बहुत ज़्यादा अत्याचार किया जाता था। तो इसी वजह से ये जो गवर्नमेंट अब नहीं आई, इन्होंने ये शपथ ली कि आज के बाद हमारे देश के लोगों को इस तरीके के भेदभाव से कभी भी जूझना नहीं पड़ेगा। जब ये सेरेमनी समाप्त होने को आई तो उसके बाद वहाँ की जो सेना थी उन्होंने अपना शक्ति प्रदर्शन किया और ये दिखाया कि वो इस नई सरकार के साथ है। और उसके बाद आसमान में जो जेट्स थे उन्होंने उड़ान भरी और उन्होंने रंग बिरंगा धुआं छोड़ा, धुएं की ट्रेल छोड़ी जो कि डिफरेंट कलर्स के धुएँ थे, जैसे कि ब्लैक कलर का, रेड कलर का, ग्रीन कलर का, ब्लू कलर का और गोल्डन कलर का। और ये सारे के सारे जो कलर थे ये किस में आते थे स्टूडेंट्स, ये साउथ अफ्रीका के जो न्यू फ्लैग था उसमें ये सारे के सारे कलर आते थे। तो एक तरीके से उन्होंने अपने साउथ अफ्रीका के न्यू फ्लैग को आसमान में चित्रित किया। और आखिर में वहाँ पर दो नेशनल एंथम गाए गए, एक तो वो जो कि गोरों ने गाया, जो कि पुराना वो गाया करते थे, और एक वो जो काले लोगों ने गाया, क्योंकि आज उनकी जीत का दिन था। तो कहीं ना कहीं गोरे लोग शायद इस जीत से अंदर ही अंदर दुखी थे और वो अपना नेशनल एंथम गा रहे थे, और काले लोग जो थे वो जीत से बहुत ज़्यादा खुश थे कि अब उनके साथ अत्याचार नहीं होगा और वो अपने नेशनल एंथम को वहाँ पर गा रहे थे। अब मंडेला ने एक्सप्लेन करने की कोशिश करी कि आखिर क्या कारण रहे जिसकी वजह से साउथ अफ्रीका में आंदोलन करने पड़े, और ये और कोई ज़्यादा बड़ा कारण नहीं था, ये सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण था, क्योंकि वहाँ पर काले लोगों के साथ उनके रंग के आधार पर गोरे लोगों द्वारा बहुत ज़्यादा अत्याचार किया जाता था और ये गोरे लोग उनको हर कदम पर, हर स्टेप पर जीने का अधिकार भी उनसे छीन लेते थे और ये अत्याचार इतना ज़्यादा बढ़ा कि जिसकी वजह से ये आंदोलन उन लोगों को करना पड़ा।
और वो ये कहते हैं कि ये अत्याचार जो हुआ, जो कि लोगों के ऊपर साउथ अफ्रीका में गोरे लोगों के द्वारा हुआ, उसने क्या किया कि उसने कुछ ऐसे नए नए स्टार्स को जन्म दे दिया जो कि फ्रीडम चाहते थे। अब ये जो नए स्टार्स से जन्म का उनका क्या मतलब है स्टूडेंट्स, कि वो अपने साउथ अफ्रीका के क्रांतिकारियों को याद कर रहे हैं कि जिन्होंने अपने देश के लिए लड़ाई लड़ी और उसे आज़ाद कराने की कोशिश करी। वो याद करते हैं अपने उन थाउजेंड से भी ज़्यादा अपने देशभक्तों को जिन्होंने बहुत ज़्यादा पेन सहन किया, बहुत ज़्यादा अत्याचार सहन किया और उसके बाद उन्होंने एक लंबा संघर्ष किया, आज़ादी की लड़ाई में हिस्सा लिया। लेकिन आज जब उन लोगों को जीत मिली है और आज उसका जब फल खाने का टाइम आया है, ये रिजल्ट सामने आया है कि आज उनका देश आज़ाद है और एक काले व्यक्ति को देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ मिली है और आज उनका देश आज़ाद है, तो आज इन सारी चीज़ों को देखने के लिए वो सारे के सारे देशभक्त जो है जिंदा नहीं हैं, वो कहीं दूर चले गए हैं। इस तरीके से वो अपने देश के क्रांतिकारियों को याद करके बहुत ज़्यादा भावुक हो जाते हैं। अब इसके बाद वो आगे ये कहते हैं कि कोई भी इंसान जन्म से किसी दूसरे इंसान के साथ जाति के नाम पर या स्किन के कलर के नाम पर भेदभाव नहीं कर सकता, क्योंकि कोई इंसान कैसा पैदा होगा, किस जाति में पैदा होगा, ये किसी को भी पता नहीं होता। तो इसलिए किसी को हक नहीं है कि वो इसके आधार पर किसी के साथ नफ़रत कर सके। और अगर वो लोग किसी के साथ नफ़रत करना सीख सकते हैं तो उनको प्यार की भाषा भी सीखनी आनी चाहिए, क्योंकि ये जो प्यार की भाषा होती है ये एक नेचुरली सबके अंदर होती है, ये एक स्वाभाविक गुण होता है और ऐसा कोई भी कारण नहीं होता, बुरे से बुरे इंसान के अंदर भी अच्छाई हमेशा जीवित रहती है। तो जो इंसान के अंदर की जो अच्छाई है वो कभी नहीं मरती। बस कोशिश ये करनी चाहिए कि हमें उस अच्छाई को जगाना चाहिए। अब मंडेला ये कहते हैं कि वो तो आज़ाद ही पैदा हुए थे और वो आज़ाद थे अपने खेतों में भागने के लिए, अपनी नदियों में तैरने के लिए और उसके साथ साथ जो बुल के ऊपर राइड करने के लिए। यानी कि जब वो बच्चे थे तो उन्हें नहीं पता था कि वो लोग गुलाम हैं और उनको इन सारी चीज़ों की आज़ादी थी। और स्टूडेंट के रूप में उन्होंने आज़ादी किस रूप में मांगी कि उन्होंने कहा कि हमें आज़ादी मिलनी चाहिए कि हम एक नाइट बाहर गुजार सके खुले मन से, बिना किसी डर के, अपनी पसंद की कोई बुक पढ़ सके, अपनी चॉइस की, और उसके साथ साथ हम अपने दोस्तों के साथ बाहर एंजॉय कर सकें। क्योंकि शायद उस वक्त ऐसा माहौल था स्टूडेंट्स कि काले लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा अटैक हो जाता होगा, इनको अब डर डर के अपनी लाइफ को गुजारना पड़ता होगा। तो इसीलिए ये बोलते हैं कि एज ए स्टूडेंट्स मुझे इस चीज़ की आज़ादी चाहिए थी। और उसके बाद जब मैं यंग हुआ तो मैंने आज़ादी मांगी कि मैं अपनी योग्यता के अकॉर्डिंग कोई भी काम कर सकूं और उसके बाद अपनी फैमिली की देखभाल कर सकूं और एक अच्छी मैरिड लाइफ को बिता सकूँ। यानी कि जो छोटी छोटी बेसिक चीज़ें हैं, ये भी उस वक्त इन लोगों के पास उपलब्ध नहीं थी। गोरे लोगों से शायद इन्हें बहुत ज़्यादा डर के रहना पड़ता था और कहीं पर भी कैसे भी इनके ऊपर हर एक जगह से आक्रमण होता होगा और हर एक जगह इनके साथ भेदभाव होता होगा। अब इसके बाद वो आगे कहते हैं कि कोई भी इंसान जो किसी पर अत्याचार करता है वो भी खुश नहीं होता और जो इंसान अत्याचार सहता है वो भी खुश नहीं होता। तो ये दोनों ही के दो, दोनों जो होते हैं इनकी आत्माओं पर कोई ना कोई बोझ ज़रूर होता है और ये दोनों ही अपने इस बोझ से मुक्त होना चाहते हैं। यानी कि इनडायरेक्ट वो ये कहते हैं कि अत्याचार करना भी ठीक नहीं है और अत्याचार सहना भी ठीक नहीं है। दोनों के मन में कोई ना कोई ज़रूर बोझ रहता है। अत्याचारी भी सुखी नहीं होता और मन में उसे भी कहीं ना कहीं पछतावा होता है। बहादुर इंसान वो नहीं है जो कि डरता नहीं है, बल्कि बहादुर इंसान वो होता है जिसने अपनी डर पर जीत हासिल कर ली हो। और इसके साथ वो आगे कहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति की ड्यूटी होती है कि वो अपनी कंट्री के लिए, अपनी कम्युनिटी के लिए कुछ कार्य करे। परिवार के लिए तो सभी करते हैं, लेकिन प्रत्येक व्यक्ति को अपने देश के लिए, अपनी कम्युनिटी के लिए बहुत कुछ करना चाहिए। तो इस तरीके से स्टूडेंट ये जो सेरेमनी हो रही है जहाँ की इन्होंने शपथ ली है, वहाँ पर ये अपने कुछ विचारों को व्यक्त कर रहे हैं कि किस तरीके से इन्होंने आंदोलन किया, क्या-क्या अत्याचार इन्होंने सहे, कितने अत्याचार और कितना स्ट्रगल सहने के बाद आज इनकी जीत हुई है। तो स्टूडेंट ये थी छोटी सी समरी हमारी Nelson Mandela की। उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर प्रेस करके ऑल पर क्लिक कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.